आज बंद गोभी से बहुत ही अच्छी वाली एक रेसिपी बनाएंगे जो कि नाश्ते के लिए एकदम परफेक्ट होगा। तो चलिए फिर शुरू करते हैं। हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं कुमुद, Mummykirasoibykumud में स्वागत है आपका। इसके लिए कैबेज से इस तरह आपको पत्ता निकाल लेना है, जो कि मैंने यहाँ पे निकाल करके रखा है। ये देखिए, आपको ऐसे निकालना है कि ये टूटे ना। तो इसके लिए आपको सबसे पहले यहाँ पे कट लगा लेना है बीच से यहाँ पे, और फिर इसे यहाँ से आपको आराम आराम से निकालते जाना है। बहुत ईजिली ये निकल जाता है। और अब पत्ते को उबलते हुए पानी में आपको अपने डालते जाना है और इसे दो से तीन मिनट के लिए आपको उबाल लेना है, यानी कि पत्ता सॉफ्ट हो जाना चाहिए। तो ये पत्ते सॉफ्ट हो गए हैं, तो अब हम इन्हें निकाल लेते हैं। अब एक पैन चढ़ा लिया है और इसमें डाल लेती हूँ एक चम्मच तेल। इस तेल में डाल लेती हूँ थोड़ा सा मैंने लिया है मटर और थोड़े से हरी मिर्च ले लिए हैं दो तीन तोड़ के, एक इंच अदरक का टुकड़ा। थोड़ा सा इसे भून लेते हैं। इसमें थोड़ा सा नमक डाल लेती हूँ और थोड़ा सा चिली फ्लेक्स, और इसे मिक्स कर देते हैं और थोड़ा सा इसे ढक करके पका लेते हैं। एक चम्मच धनिया पाउडर डाल लेती हूँ और ये देखिए बस हो गया है। थोड़ा सा मैं इसे और ढक देती हूँ एक मिनट के लिए। तो बस ये हो गया है। अब इसमें डाल लेती हूँ थोड़ा सा धनिया पत्ता और थोड़ा सा चाट मसाला और इन्हें थोड़ा सा ठंडा हो जाने देती हूँ। अब एक बैटर तैयार कर लेती हूँ, जिसके लिए मैंने लिया है तीन से चार चम्मच मैदा और एक चम्मच चावल का आटा, थोड़ा सा नमक और थोड़ा थोड़ा पानी डाल करके इसका एक बैटर तैयार कर लेते हैं। गाढ़ा सा, ज़्यादा पतला नहीं रखना है। तो देखिए इस तरह का, ना ये ज़्यादा गाढ़ा है और ना ज़्यादा पतला, तो ऐसा बैटर तैयार हमने कर लिया है। और अब मैंने मटर को ले लिया है ग्राइंडिंग जार में और इसको पीस लेते हैं, यानी कि इसे मोटा ही पीसना है, बहुत ज़्यादा बारीक हमको नहीं करना है। तो इस तरह हमने इसको क्रश कर लिया है। तो ये ना बहुत ज़्यादा एकदम पेस्ट की तरह हमें नहीं बनाना है। अब चलिए चलते हैं आगे के प्रोसेस में। अब अपने कैबेज के लीफ को ले लेते हैं और इसमें हम लोग भर लेते हैं अपने मिश्रण को। जो हमने मटर का मिश्रण बना रखा है इसे इस तरह बीच में भर लेते हैं और इस तरह इन्हें फोल्ड कर देते हैं ऐसे। और थोड़ा सा ये जो एक्स्ट्रा एक्स्ट्रा यहाँ से साइड साइड से है इन्हें इस तरह काट देते हैं। यहाँ से इस तरह इसे एक शेप दे देते हैं। तो इस तरह हम अपने सभी कैबेज के लीफ को शेप दे देते हैं। थोड़ा सा आप चाहें तो जो आपने घोल बना रखा है उसे इस तरह लगा करके आप चिपका दीजिए। ऐसे थोड़ा सा आप चिपका सकते हैं इसे। और अब आपको इसे इस डिप में डालना है इस तरह। और मैंने लिया है ब्रेड का चूरा, इसमें इसे इस तरह लपेट लेना है। इनमें अगर आपने बीच में चीज़ स्लाइस डाल लिया ना, या फिर ग्रेटेड चीज़ भी डाल लिया, तो इसका स्वाद और भी अच्छा हो जाएगा, यानी कि ये चीज़ी चीज़ी हो जाएगा। तो आप ट्राई करके देखिएगा। और अब आपको तेल लेना है। तेल थोड़ा गर्म हो गया है, इसमें अपने इस पीस को डालते जाना है। एक तरफ से जैसे ही थोड़ा कुरकुरा हो जाए तो आपको इसे अच्छा कलर आया है और टेस्ट इतना अच्छा फ्रेंड्स लगता है कि एक बार आप इस रेसिपी को ट्राई करके देखिएगा। आपने बंद गोभी मटर की सब्जी खाई होगी, लेकिन ये रेसिपी आपने नहीं बनाई और ट्राई की होगी। निकाल लेते हैं, दोनों ही तरफ से अच्छा कलर आ गया है। तो बाकी सभी पीस को भी हम इसी तरह फ्राई कर लेते हैं। कैबेज की ये रेसिपी तो एक बार ट्राई अब ज़रूर कीजिएगा। और फ्रेंड्स, रेसिपी अगर पसंद आए तो प्लीज़ लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब करें। मिलेंगे फिर अगली रेसिपी में।